कार्तिक मास का महत्व। कार्तिक मास ही एक ऐसा महीना है जिसमें भगवान शिव और भगवान विष्णु दोनों की पूजा की जाती है। भगवान शिव ने कार्तिक पूर्णिमा के दिन ही त्रिपुरासुर नामक राक्षस का वध किया था। तभी से यह पूर्णिमा त्रिपुरारी पूर्णिमा के नाम से जानी जाती है और भगवान शिव को तभी से त्रिपुरारी नाम से जाना जाने लगा। कार्तिक पूर्णिमा के दिन ही भगवान विष्णु ने मत्स्य अवतार लिया था और सृष्टि के पहले आदमी मनु को महाप्रलय से बचाया था। भगवान विष्णु ने भगवान शिव को कार्तिक चतुर्दशी के दिन एक हज़ार कमल के फूल अर्पित किए थे। ऐसा माना जाता है कि भगवान विष्णु जो निद्रा में चले जाते हैं चतुर्मास की शुरुआत में, वो इस कार्तिक महीने में ही जागते हैं। इसीलिए कार्तिक पूर्णिमा पे देव दीपावली बनाई जाती है। इसी दिन सिखों के गुरु गुरु नानक देव जी का भी जन्मदिन मनाया जाता है। तो अब आपको बताते हैं कि क्या करना चाहिए कार्तिक पूर्णिमा पे। किसी पवित्र नदी में, जैसे कि गंगा आदि में स्नान करना चाहिए। यदि गंगा में ना जा सकें तो गंगा जल अपने नहाने के पानी में डाल लें। ध्यान करना चाहिए भगवान लक्ष्मी नारायण का, शिव पार्वती का, सत्यनारायण भगवान का, और दान करना चाहिए। किसी ज़रूरतमंद को आप जो उसको कुछ दे सकते हैं, पैसे, खाने पीने की चीज़ें, तो आप वो दे सकते हैं। कार्तिक पूर्णिमा की शाम को मिट्टी के दिए ज़रूर जगाएं। अपने घर के बाहर, किसी देवालय में, अपने ऑफिस, दुकान के आगे ये ज़रूर काम करें। धन्यवाद।